तुम टी ए स्टुडेंट, क्लास 9, सब्जेक्ट बाइलोजी, 7th चैप्टर हम पढ़ नहीं थे, 7th चैप्टर का आज हमारा, almost 7th lecture होगा, 8th lecture है आज हमारा, 7th चैप्टर का, मेकनिजम अब फोटोसिंस्सूस को प्रसेस को पर्सेस जैसे हमने कर बढ़ा आपके प्षूसिस्स में क्या हो रहा है कि एक एक्मॉस्फेरीक एर है महां से कार्बोन डाय ऐकसाइब रही है रूट रहे हैं वो सौहसे वाटर का इडॉप कर रही है साथ में ज्रायव सन लाइट से लाइट एपर हम इनर्जी रही है और ऑर लाइट एनर्जी से बीर हमाले ले पास वाटर तरहीं है कि ُ गुलुपोस बंता है, कार्बधना एक्सिजन और वसल साइट ए». साथ में ओक्सिजन और वाटर अब यह तो हमनी पड़ा सिंपल प्रोसेस कि सिंपली इस तरह से यह होता है कार्बना एक्साइड मिला वाटर मिला लाइट अनरजी मिली और यह गुलुकोस बन गया मेकनिसम एक्षिली इसके पीछे क्या है लाइट एनरजी किस तरह से जो हम यूज करनी है प्रोसेस के प्रोसेस में कार्बना एक्साइड कि इस तरह से गुलुकोस में रिड्यूस हो रही है वो उसका मेकनिसम आजाने पड़ना है बेसिकली जो प्रोसेस है यह होती है दो फेसेस में सबसे पैदा है एक लाइट फेस लाइक्शन जिनकों हम कहते हैं दूसरा है डार्ट फेस डार्ट रेक्शन लाइक्शन इस वज़े से कह रहे हैं क्योंकि यह जो लाइट रेक्शन होने हैं इनमें सनलाइट एनर्जी यूज़ होनी है सनलाइट यूज़ होनी है इस वज़े से हमेरे light reaction कह रहे हैं और फिर उन light reaction में जो energy बनती है उस energy से फिर आगे dark reaction चलता है तो इस वज़े से light reaction कहते हैं अब होता क्या है जैसा कि हम पता है कि plants में plants से cell में एक organelle होती है जिस उस organelle को हम कहते है chloroplast अगर हम यहां पर बनाएं यह क्लोरोप्लास्ट में present होती है थैलाकाइट्स थैलाकाइट्स प्रेजन है अब क्या होता है light reaction क्या है कि जब क्लोरोप्लास्ट के उपर light पढ़ती है अप्लोरोप्लास्ट में ने फैलाकाइट्स है थैलाकाइट्स के उपर जाहरे ख्लोरोफिल प्रेजन अब क्लोरोफिल जब उस यह पर पढ़ती है तो इस में प्रेजन्ट है ख्लोरोफिल अब chlorophyll molecule chlorophyll भी chemical है जब इसका आपर light पड़ेगी तो यह जो chlorophyll है यह active हो जाएगा इसमें से निकलेंगे electrons इस chlorophyll में से निकलेंगे electrons और वो electrons फिर travel करेंगे और वो electrons से हमें energy मिलेगी ATP और NADP यह दो energy की forms है ATP और NADP और NADP और NADP और Nucleotide adenine diaphosphate यह इसका मतलब है और इसका मतलब adenine triphosphate है तो यह हमें energy से मिलेगी अब क्या होगा कि यह जो electrons है यह जब हमें energy मिलेगी तो दूसरा काम क्या होगा उस energy की वजह से जो हमें water plant को मिला था बहा होगा वह वर्टर भी क्या होगा ब्रेक डाउं होगा फोडर ऐसे होगी इस लाइच छी वजह से यह वाटर मॉणिक भी break करेंगा और वाटर मॉनिकी ब्रेक करके हमें दे देगा और आपसिजिन तो इस तरह से तरह से मिल रही है यह लाइच रेक्षण हुआ है हम समरी इसके लाइच डिटेल में नेस्ट बढ़ें आज इसका जैनल मेंगिजम बढ़ें हैं तो इस तरह से हमाई पास हमें ऑक्सिजिएन बढ़ेंगा अब जब इस लाइट रियक्शन में 80P भी बनी है और NADPH भी बना है NADPH कैसे बना है कि इस एलेक्टरों से इस इलेक्टरों से जो ऑप्सिजन का जो हाईडोजन है इस हाईडोजन को ऑईडोजन में जेच किया और आगी शेंजकर गए इस NADP को रिदी यूस कर दिया हमें पता है ना इडिशन हाफ हाइड़जन इस रिडेक्शन तो NADP में वह हाइड़जन एड़कर करके NADPH में करवाट हो जाता है और डार्क रियक्शन फिर स्ट्रोमा में होता है इस फ्लेयर्ड है लॉरीशन होगा और अधर क्या होगा कि यह ATP और NADPH डार्क रियक्शन में यूज़गी इस ATP को एड़जी को यूज़ज करके तो जो कारबन डायवकसाईट हमें एक मास्ट से में लिती वह कारबन डायवकस को फिर चेंज कर दिया जाएगा गुलुकोस में वो carbon dioxide गुलुकोस में रेडियूस हो जएगी यूकि कार्बन के पास जिसे carbon भी oxygen में बस hydrogen नहीं है तो hydrogen की addition से carbon dioxide गुलुकोस में रेडियूस हो जएगी जब रेडियूस हो जएगी तो साथ फिर हमारे पास बाखी जो ATP और NADP बचे है और NADP भी से बचेगा किनके NADP H की hydrogen है बोल carbon dioxide को उसे इंडियूस करके गुलुकोस में जेंज कर दिया है तो इस तरह से गुलुकोस में बन जाएगा गुलुकोस में बन गया oxygen में बन गया और बाखी जो water है बचबचबचब वो निकलाता है यह हमारे पास है photosynthesis का system detail में बढ़ा हमी हमकिकश नेक्स चाइक्ट रड़े लाइन रीक्षन और दाकशन बढ़ीगे बस European system कि आज आख लाइन क्या आपि अब को करिए कोधिक दूर्स भी हुआ एक्टिव यह तुह और कलोईन के निकले है और एक्टर में पर यह में कार्बनाइक साइड वे ज Means Be exactly Exactly and adopting a और उसको यूश 누ीगी यह एज है यह जैनल कज्ण आपकिश मिन अशनला हम seven पढ़ेंगी आज के यह तना यह आप